Concept of liberty political science में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो हमें ये बताते हैं कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से concept of liberty कितना इंपॉर्टेंट है। हर एक साल में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछा जा रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे concept of liberty और जिसमें हम बेसिक मीनिंग देखने की कोशिश करेंगे, वेरियस स्कॉलर्स की हम यहाँ पर स्टेटमेंट लेंगे, डेफिनेशन लेंगे, जिससे कि concept of liberty हमें प्रॉपर समझ में आए। इसके बाद से हम negative and positive liberty का नोशन डिस्कस करेंगे, फीचर और नेचर ऑफ liberty डिस्कस करेंगे, then types of liberty को हम एक्सप्लेन करेंगे with the help of examples, और इसके बाद हम अपने इस टॉपिक को कंक्लूड करेंगे इंडियन कंटेक्स्ट को के कुछ एग्जाम्पल्स को लेकर। तो आज के डिस्कशन में ये रहने वाला है। So hi guys, this is Deepika, welcome back to my YouTube channel और I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो concept of liberty को हम लोग डिटेल में डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ यहाँ पर डिस्कशन को सजेशन देना चाहूँगी। किसी हमें हमेशा जब भी हम कोई टॉपिक पढ़ रहे होते हैं या कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे होते हैं, हमें ये देखना है कि किस एग्ज़ाम के लिए हम पढ़ रहे हैं और वो उस एग्ज़ाम की डिमांड क्या है। हमें अपने टॉपिक, अपने सब्जेक्ट को उसी तरीके, उसी डायमेंशन में पढ़ना है। सी मैंने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को नॉलेज बहुत अच्छा होता है, कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है, बट जब वो उनके आंसर्स चेक करो, कॉपीज़ चेक करो, तो आप उतना अच्छा आंसर नहीं पाएंगे और फिर वो कम मार्क्स मिलते हैं। फिर वो बोलते हैं हमें तो इतना आता है, फिर भी कम मार्क्स मिलते हैं। The reason is this कि जो एग्ज़ाम की डिमांड है आप उसे फुलफ़िल नहीं कर रहे हैं। आप यहाँ से स्मार्ट हैं, नो डाउट, आपको यहाँ नॉलेज है, बट जो डिमांड है उस एग्ज़ाम की उसे आप फुलफ़िल नहीं कर रहे हो। तो मेरा ये मानना है कि आपको हमेशा, आप जिस भी एग्ज़ाम की प्रिपेयर कर रहे हो, जिस भी एग्ज़ाम के लिए concept of liberty पढ़ रहे हो, या मान लीजिए आप सेमेस्टर एग्ज़ाम्स के लिए पढ़ रहे हैं, तो हमें उस एग्ज़ाम की डिमांड को, नीड को ध्यान में रखते हुए स्ट्रेटजी बनाना है कि हमें आंसर कैसे लिखना है, क्या-क्या चीज़ें हमें वहाँ पर डालनी है आंसर में, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और हो सकता है आप मेरे इस पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री ना करें, but guys it's a hard reality. आपको हर एक एग्ज़ाम की डिमांड को, नीड को समझना होगा और उसे डिलीवर करना होगा, तभी आपको जो डिज़ायरेबल मार्क्स हैं वो मिलेंगे। तो I hope कि आप इस बात को समझ पा रहे हो। तो concept of liberty जो आपका एक टर्म है, लैटिन टर्म, जिससे डिराइव हुआ है, जिसका, जिसका जो ये लैटिन टर्म है वो है लिबर, जिसका मीनिंग होता है फ्री। सो लिबर एक लैटिन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है फ्री, और liberty हमारा यहीं से आया है, इस लैटिन वर्ड से आया है। आपको एग्ज़ाम में ये मेंशन करना करना ही पड़ेगा। ओके, आप डायरेक्ट liberty की मीनिंग से शुरू नहीं कर सकते हैं। एंड जैसा कि आपको पता है, फ्री का मतलब होता है कि आप दुनिया भर के तमाम जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं यहाँ पर, उससे आप फ्री हो गए। So freedom from the restraints, अब फ्रीडम मतलब रेस्ट्रेंट, तो इसका मतलब आप जो चाहें वो कर पाएँ, जैसा आप चाहें वैसे कर पाएँ, आप जो चाहें वो पढ़ पाएँ, जिस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहें वो कर पाएँ, जहाँ शादी करना चाहें वो कर पाएँ, या जिस कॉलेज को ज्वाइन करना चाहें वो कर पाएँ, राइट, जो नौकरी करना चाहें वो कर पाएँ। तो इस तरीके की liberty, राइट, आप पे सोसाइटी या जो स्टेट है वो लॉ है वो रिस्ट्रिक्शंस ना लगाए। तो क्या इस तरीके से पॉसिबल है liberty को एंजॉय करना? अभी जब हम negative notion and positive notion समझेंगे तो इसे समझने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल अभी ये समझिए कि जो ये लैटिन वर्ड है लिबर, यहाँ से liberty जो टर्म है वो ओरिजिनेट हुआ है। तो कुछ पहले हम स्टेटमेंट ले लेते हैं, स्टैंडर्ड डेफिनेशन ले लेते हैं कुछ स्कॉलर्स की, जिससे कि concept of liberty या मीनिंग ऑफ liberty को हम बेटर अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो हॉब्स कहते हैं कि liberty क्या है? एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल इम्पेडिमेंट्स, मतलब एक कोई हमारे ऊपर बाहरी बाधा ना हो। जो बाहरी बाधाएं होती हैं, एक्सटर्नल रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, उनकी एब्सेंस होना। गेटिंग इट? जब हम कुछ करने के लिए जाएं, जैसे मान लीजिए हमको क्या करना है, हमें ग्रेजुएशन करना है, बीटेक करना है, बट एक्सटर्नल हमारे परिवार वाले ये रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं, नहीं भाई इंजीनियरिंग नहीं करना आपको, आपको मेडिकल करना है। तो ये हो गया एक्सटर्नल रिस्ट्रिक्शंस। तो हॉब्स कहते हैं कि इस तरीके के एक्सटर्नल रिस्ट्रिक्शंस को एब्सेंट होना ही liberty है। नेक्स्ट है आपका हीगल। हीगल कहते हैं कि liberty is simple obedience to the law. अगर आपको आप लॉ को ओबे कर रहे हो तभी आप liberty का एंजॉय कर पाओगे। ये पॉजिटिव नोशन में है, अभी हम आगे चलकर देखेंगे कि कैसे पॉजिटिव नोशन में ये कॉन्सेप्ट आता है। तो लॉ को ओबे कर रहे हो, इसका मतलब आप अपनी liberty को एंजॉय कर पा रहे हो। अब हर एक इंडिविजुअल अगर सोसाइटी में कोई भी लॉ को ना फॉलो करे, जैसे स्टेट ऑफ नेचर क्या था जो Thomas Hobbes, Locke and Rousseau ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में स्टेट ऑफ नेचर बताया था कि जहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट नहीं थी, कोई स्टेट नहीं था, लोग ऐसे ही जंगलों में रह रहे थे, तो वहाँ तो कोई लॉ नहीं था, तो वहाँ पे जो स्ट्रांग होता था उसी का रूल चलता था और कमज़ोरों को एक्सप्लॉइट किया जाता था, राइट। तो अगर लॉ होता, लॉ को लॉ जो लॉ है वो ओबे किया जाता तो सभी अपनी liberty का एंजॉय कर पाते, क्योंकि लॉ जो होगा वो फेयर होगा, रीजनेबल होगा, सभी को इक्वल सिक्योरिटी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। Getting it? Then next है लास्की। लास्की कहते हैं liberty का ये मतलब है कि वो सारी कंडीशंस अवेलेबल होना हमारे सोशल लाइफ में जो हमारे पर्सनालिटी डेवलपमेंट करने के लिए बेटर है। मतलब सोशल लाइफ या स्टेट के द्वारा ऐसी कंडीशन बनाया जाना, एग्जिस्ट कराया जाना, प्रोवाइड कराया जाना जिससे कि हम अपने आप को बेटर डेवलप कर पाएँ।
Right. So this is the last key. तो ये कुछ डेफिनेशन से हमें समझ में आया कि liberty is just like that कि किसी इंडिविजुअल्स के पास वो सारी फ्रीडम्स हैं टू मेक द चॉइसेस, और वो चॉइसेस जो उसके खुद के लिए बेहतर हैं। Getting it? तो अब liberty को बेसिकली दो तरीके से डिफाइन किया जाता है, एक कहते हैं Negative Liberty, एक Positive Liberty. अब ये कैसे डिस्टिंक्शन ये कैसे है? तो जो Negative Liberty है उसमें ये आ जाता है कि किसी भी तरीके की बाधाएं ना होना। So liberty is complete absence of restraints. तो ये हो जाता है Negative Liberty, मतलब कोई तरीके की बाधाएं हमारे ऊपर नहीं हैं, हम जो चाहें जैसे चाहें वैसे चीज़ें को आ, को कैरी फॉरवर्ड करें। मतलब अगर हमको किसी को मारना भी है तो हम उसे किल भी कर सकते हैं। This is the negative liberty, क्योंकि ऊपर हमारे ऊपर कोई बाधा नहीं है, कोई रेस्ट्रेंट नहीं है, कोई लॉ नहीं है, हमें पनिश नहीं किया जाएगा इसके लिए, मेरी विल है, मैंने कर लिया। तो आप ये बताओ कि किसी भी सिविल सोसाइटी में जो हमारा समाज होता है, क्या इस तरीके की liberty को एंजॉय कर पाना पॉसिबल है? नहीं है ना। Negative Liberty का कॉन्सेप्ट जो कंप्लीट एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रेंट की बात करता है, किसी भी सिविल सोसाइटी के लिए ये गुड नहीं है और किसी भी सिविल सोसाइटी में ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा। द रीज़न इज़ दिस कि अगर इस तरीके के कंप्लीट एब्सेंस ऑफ जो रेस्ट्रेंट हैं, जो बाधाएं हैं, नहीं होंगी तो हर एक इंडिविजुअल अपनी मनमर्जी करेगा और इस तरीके से सोसाइटी में कभी भी हारमोनी इस्टेब्लिश नहीं होगी, कभी भी पीस एंड स्टेबिलिटी नहीं होगी। किसी का मर्जी, किसी को मार दिया, किसी किसी के यहाँ चोरी कर ली, राइट, कुछ भी कुछ भी आ, मतलब इस तरीके के जो आ, जो सोसाइटी में पीस के लिए चीज़ें ज़रूरी होती हैं उसके अगेंस्ट में जाकर एक्टिविटीज़ करना, एंटी सोशल एक्टिविटीज़ कह सकते हैं हम इन्हें। तो Negative Liberty जब पॉसिबल नहीं है सोसाइटी में, राइट, जो क्लासिकल लिबरल बात करते हैं इस चीज़ की, तो फर्दर इसमें कुछ रिफॉर्म किए जाएंगे कि नहीं नहीं, ये जो कंप्लीट एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रेंट है कि कोई भी बाधा ना होना, ऐसे तो हमारा समाज नहीं चलेगा। समाज में हमें चाहिए पीस, स्टेबिलिटी और एक जो ऑर्डर है वो बनाकर चलना है, सोशल ऑर्डर, हारमोनी बनाकर चलनी है, सभी लोग पीसफुली रह सकें। तो इसके लिए Positive Liberty का नोशन इंट्रोड्यूस होता है। अब Positive Liberty में क्या होता है कि जो आपकी फ्रीडम है, फ्रीडम टू मेक चॉइसेस, उसमें कुछ रेशनल एंड लॉजिकल रेस्ट्रेंट्स लगाए जाते हैं, कुछ बाधाएं होती हैं, कुछ लिमिटेशंस होती है कि इस लिमिट को आपको क्रॉस नहीं करना है। आपको फ्रीडम है अपनी चॉइसेस बनाने का, अपना डिसीज़न लेने का, अपने तरीके से ज़िंदगी जीने का, लेकिन वहीं तक जब दूसरे को इससे नुकसान ना हो। ऐसा नहीं है कि आपको फ्रीडम है डिसीज़न लेने का तो आपने डिसीज़न ले लिया कि आप अपने नेबर को को किल कर देंगे, को मारेंगे, तो क्या ये कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। इस पे रेशनल एंड लॉजिकल रिस्ट्रेंट्स हैं, क्रिमिनल लॉज हैं, सिविल लॉज हैं और आपको इसके लिए पनिशमेंट मिलेगा। तो positive liberty क्या हो गई? हम अपनी फ्रीडम को ऐसी कंडीशंस पे इंजॉय करते हैं जहाँ पर रेशनल एंड लॉजिकल रिस्ट्रेंट्स होते हैं, कुछ बाधाएँ लगाई जाती हैं और वो बाधाएं हैं वो रेशनल एंड लॉजिकल होती हैं। ऐसा नहीं कि कुछ भी बाधाएं लगा दी। जैसे कि स्लेव सोसाइटी में जब मास्टर्स एंड स्लेव होते थे तो कुछ भी बाधाएं लगा दोगे वो लॉजिकल तो नहीं होंगी, बट डेमोक्रेटिक स्टेट की जब हम बात करते हैं मॉडर्न स्टेट में, तो आप देखोगे कि रेशनल एंड लॉजिकल रिस्ट्रेंट्स लगाए जाते हैं, क्योंकि ओवरऑल पर्पस क्या है कि सोसाइटी में, समाज में हमें हारमोनी बनाकर रखना है, सोशल ऑर्डर मेंटेन रखना है, पीस एंड स्टेबिलिटी अचीव करनी है, और इसके लिए जो ज़रूरी होता है उस तरीके की बाधाएं और लिमिटेशंस सेट की जाती हैं। Okay, so there are so इस तरीके के रेस्ट्रेंट्स अब क्यों एसेंशियल हैं, अब तक आपको समझ में आ चुका होगा, ताकि सभी इंडिविजुअल अपनी liberty का इंजॉय कर पाएँ। क्योंकि भाई जो liberty का जो राइट है वो तो सब हर एक इंडिविजुअल को है सोसाइटी में, और अगर कोई लॉजिकल और रेशनल बाधाएं नहीं होंगी तो क्या सभी लोग liberty का एंजॉय कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। तो इसके लिए ज़रूरी था कि कुछ लिमिटेशंस, कुछ दायरे सेट किए जाएँ। तो आई होप सो कि negative liberty and positive liberty को अब आप एक्सप्लेन कर सकते हो इस इस डिस्कशन के बाद। क्लियर इट ना? अगर नेक्स्ट चलें कि liberty का नेचर क्या है या कैरेक्टरिस्टिक क्या है liberty की, तो जैसा कि हमने ऊपर चीज़ों को डिस्कस किया, समझा, उनको ही हम लिस्ट आउट करेंगे यहाँ पर point wise. Okay, so liberty का मतलब है कि जो रिस्ट्रेंट्स हैं वो कम्प्लीटली एब्सेंट ना हो। So liberty does not mean the absence of all restraint. तो liberty का कतई ये मतलब नहीं है कि जो हम पर बाधाएं हैं वो एकदम ना हो। ओके, नेक्स्ट है liberty का ये मतलब है कि वो सारी कंडीशंस प्रोवाइड किया जाना इंडिविजुअल का जिसमें वो अपनी पर्सनालिटी का बेस्ट वर्जन डेवलप कर पाए, राइट right? हमने स्कॉलर्स की डेफिनेशंस में भी ये चीज़ देखी थी। सो, liberty का तो यही मतलब है ना कि मुझे अपनी चॉइसेस बनाए जाने के लिए ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए। आप इसे बहुत अच्छे से समझ सकते हो, जैसे कि आप में से बहुत सारे मतलब हम लोग हैं जो रूरल एरियाज से बिलोंग करते हैं, तो हम कहते हैं ना कि हमारे घर में तो लोग फ्रेंडली नहीं है। एक बहुत छोटी सी चीज़ है हमारे डे टू डे लाइफ में आती है, नहीं हमारे घर वाले तो इतने फ्रेंडली नहीं है कि हम ये सब चीज़ें डिस्कस कर पाएँ, भाई जो पापा ने कह दिया वही, जो ताऊ ने कह दिया वही चल रहा है।
कुछ लोग होते हैं कि बहुत फ्रेंडली होते हैं कुछ फैमिलीज़, और उनके यहाँ सब डिस्कस करते हैं, सब मिलकर डिसीज़न लेते हैं, लोगों को liberty होती है अपना डिसीज़न लेने की, अपनी ओपिनियन शेयर करने के, राइट, लेकिन कुछ में नहीं होती है। तो इसका मतलब है कि ये स्टेट की ज़िम्मेदारी है, समाज की ज़िम्मेदारी है कि अगर आप हमारे ऊपर रिस्ट्रेंट्स लगा रहे हो, लिमिटेशंस लगा रहे हो, तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि ऐसी कंडीशंस, ऐसा इन्वायरमेंट हमारे लिए बनाया जाए जिसमें हम उन दायरों में रहकर अपने डिसीजंस ले पाएँ, अपनी चॉइसेस बना पाएँ, अपनी liberty को एंजॉय कर पाएँ। क्योंकि भाई जो रेस्ट्रेंट्स हैं, जो बाधाएं हैं, वो समाज और स्टेट लगा रहा है। जैसे समाज के थ्रू बहुत सारे जो मोरल वैल्यूज़, एथिकल वैल्यूज़ होती हैं, उस सोसाइटी की जो वैल्यूज़ होती हैं, प्रैक्टिसेस होते हैं, ट्रेडिशंस होते हैं, उसके थ्रू लिमिटेशंस लगाए जाते हैं, बाधाएं। स्टेट है वो लॉ के थ्रू लगाता है, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाकर। तो ये स्टेट एंड सोसाइटी की भी इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करना कि इन बाधाओं के होते हुए भी हम अपनी चॉइसेस बना पाएँ, हम अपने डिसीजंस ले पाएँ जो हमारी ज़िंदगी, जो हमारी लाइफ के लिए बेहतर हो। दिस इज़ द कि हाँ हम liberty इंजॉय कर पा रहे हैं। अगर आपको अपने परिवार में ये डिसीज़न लेने का हक है कि अच्छा आप कौन सा, आप आप इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना चाह रहे हो, आप मेडिकल में जाना चाह रहे हो या किसी अदर प्रोफेशनल कोर्सेज में जाना चाह रहे हो, तो आप वो चॉइस ले सकते हो। आप पे कंपल्शन नहीं है कि भाई बड़ा भाई ने इंजीनियरिंग कराया है तुमको भी इंजीनियरिंग करना है, घर पे सारे डॉक्टर हैं तुमने भी डॉक्टर बनना है। तो वो क्या वो अपनी चॉइस बना पाएगा, अपनी liberty इंजॉय कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ना। और इस तरीके के डिसीज़न लेने से क्या किसी का नुकसान हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो ये समाज और स्टेट की इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ऐसी कंडीशंस इनेबल कराएं लोगों के लिए जिसमें वो अपनी पर्सनालिटी का बेस्ट डेवलप कर पाए। सो आई होप कि इस पॉइंट को अब तक आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट है कि जो liberty है ये पॉसिबल है केवल सिविल सोसाइटी में। ऑफ कोर्स इसका क्या मतलब है, अगर स्टेट ऑफ नेचर है, state of nature social contract theory में हॉब्स, लॉक, रूसो ने डिफाइन किया था कि ऐसा ऐसा समाज जहाँ पर स्टेट नहीं था, जहाँ पर कोई गवर्नमेंट नहीं है, कोई स्टेट नहीं है, कोई इंस्टीट्यूशंस नहीं है, राइट, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस नहीं है, राइट, सिविल राइट्स और पॉलिटिकल राइट्स, इनका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, natural rights and natural laws हैं, गेटिंग इट। तो वहाँ पर क्या liberty का आप इंजॉय कर सकते हो? वहाँ पर कौन सी liberty एग्जिस्ट करेगी? Negative liberty का नोशन एग्जिस्ट करेगा, no restraint, right, complete absence of restraint, कोई बाधाएं नहीं है। तो ऐसी स्थिति में क्या ज़रूरी है कि क्या ये पॉसिबल है कि लोग हर एक इंडिविजुअल liberty को एंजॉय कर पाएगा? नहीं, वही इंडिविजुअल अपनी liberty का एंजॉय पर कर पाएगा स्टेट ऑफ नेचर में जो पावरफुल है।
क्योंकि इत-, वो इतना पावरफुल है कि वो अपने चॉइसेस बना सकता है, राइट। बट जो वीक पीपल्स हैं, वीकर सेक्शन है, वो अपने चॉइसेस नहीं बना सकते। इवन मॉडर्न टाइम में भी आप यही देखेंगे कि liberty का क्या मतलब है। जैसे मान लीजिए अब जो रिच क्लास है एंड पुअर क्लास है, क्या इक्वली liberty का एंजॉय कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसीलिए बात की जाती है इक्वालिटी लाने की, राइट। अभी इस पुअर पीपल के बच्चों का मन है कि हम कोई प्रोफेशनल, अब फॉर एग्जांपल अब्रॉड में जाकर हम एम बी ए करें, इज़ इट पॉसिबल? क्या वो अपनी चॉइस बना पाएगा? उसकी डिज़ायर से उसकी विल है बट नहीं एग्जीक्यूट कर पा रहा है because of certain circumstances, right. But वहीं पर रिच क्लास के हैं वो अब्रॉड जाकर स्टडी कर लेंगे, वो अपनी चॉइसेस बना पा रहे हैं, अपनी विल को एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं बिकॉज ऑफ देयर सर्कमस्टेंसेस। तो इसीलिए बात जब हम ये देखेंगे कि what is the relationship between liberty and equality, तब हम इस इक्वेशन, इस इक्वेशन को और डिटेल में समझेंगे। तो अभी मेरा ये समझाने का मतलब यहाँ पर ये है कि जो liberty है आपकी, आप उसको इंजॉय कर सकते हो एक सिविल सोसाइटी में, जहाँ पर reasonable and rational and logical, uh, कुछ दायरे लिमिटेशंस सेट किए जाते हैं। इसके बाद liberty इज़ फॉर ऑल। अब ऐसा नहीं कि liberty कुछ particular section of the peoples के लिए है ना, फिर तो वो liberty कहाँ रह जाएगी, वो तो प्रिविलेजेस हो जाएंगे। तो liberty सबके लिए है, सोसाइटी में सबके लिए एडिक्वेट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना, सबको ऐसी कंडीशंस प्रोवाइड करना जिस पे वो अपने चॉइसेस बना सकें, अपनी liberty को एंजॉय कर सकें। ओके, नेक्स्ट है कि जो सोसाइटी में जो लॉ है that is very essential condition for the liberty. अब ये कैसे, जैसे हमने ये वाला किया ना कि liberty is possible in the civil society, this point is interlinked with that कि अगर लॉ है तभी आप liberty को कम्प्लीटली इंजॉय कर सकते हो। ऑलरेडी हमने इस पॉइंट को स्टेट ऑफ नेचर के थ्रू समझ लिया। क्यों स्टेट ऑफ नेचर जहाँ पर कोई लीगल लॉ नहीं है, कोई पॉलिटिकल लॉ नहीं है, कोई पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन, पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं है जो लॉ बनाए। तभी देखोगे Hobbes and Locke and Rousseau ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी दी कि स्टेट एग्जिस्टेंस में आया जिससे कि सोसाइटी में हार्मनी इस्टेब्लिश किया जा सके, ऐसी कंडीशंस मैकेनिज्म्स बनाई जा सकें जहां पर हर एक इंडिविजुअल अपनी liberty को एंजॉय कर पाए। तो लॉ क्या है, एक एसेंशियल कंडीशन है जहां पर liberty को हम एंजॉय कर सकते हैं। सिंपल से एग्जांपल आप देख लीजिए, फॉर एग्जांपल ट्रैफिक रूल्स ना हो और हम सारे अपनी अपनी गाड़ियाँ लेकर रोड पे निकल गए, हमें liberty है हम किसी भी लेन पे चलाएं, राइट लेन पे चलाएं या लेफ़्ट लेन में चलाएं। अगर ट्रैफिक को रेगुलेट नहीं किया जाए, अगर चालान वाला सिस्टम नहीं हो, जो, जो ब्रेक करेगा ट्रैफिक रूल्स को उसको पनिशमेंट देने के अगर जो मैकेनिज़म्स है ये ना हो, तो आप सोचिए कि किस तरीके की सिचुएशंस होगी रोडों में।
कोई किधर से भी आ रहा है, कहीं पे भी जा रहा है, कितनी भी स्पीड पे ड्राइव कर रहा है, क्या सबकी सेफ्टी है वहाँ पर? नहीं है ना। किस तरीके की सिचुएशन वहाँ पर बनेगी? हमें अपनी लाइफ ही सर्टेन नहीं लगेगी कि कब कहाँ से आकर कोई हमें बस हमारा काम तमाम हो जाए, एंड ऑफ द लाइफ. तो ये ज़रूरी है समझना कि लॉ कितने ज़रूरी हैं। जो लॉ है वो प्री कंडीशन होती है कि हम अपनी liberty को एंजॉय कर पाएँ। गेटिंग इट? तो ये सारे एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो। इसके बाद से जो liberty है ये मोस्ट फंडामेंटल होती है जो हमारे दूसरे राइट्स हैं उनको एंजॉय करने के लिए, जैसे राइट टू इक्वालिटी है, राइट, इसके बाद राइट टू जस्टिस हो गया। तो liberty है तभी आप जस्टिस, इक्वालिटी इन सबको एंजॉय कर पाएंगे। तो liberty is the most fundamental. Getting it? So जैसे फॉर एग्जांपल हम आज मॉडर्न डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हम सबको इक्वल liberty है ना कि हम जो चाहें वो बन सकते हैं, हम भी उतनी ही मेहनत करें कि हम भी उस पोजीशन, टॉप पोजीशन तक पहुंच सकते हैं। Getting it? तो this is the most fundamental rights and this is our responsibility कि हम अपनी liberty को यूज़ करके हम अपनी जो सिचुएशन है उसको बेटर करें। दो कि government and state is equally responsible, but this is our individual responsibility also कि ये जो रिच एंड पुअर का गैप है वो फुलफिल करें। हम भी उतना ही हार्डवर्क क्यों नहीं करते? जनरली स्टूडेंट्स आप, आप देखोगे कि कोई टॉपर होता है और क्लास में कोई टॉप नहीं करता, बट आप देखो ना जो वो टॉपर होता है वो कितना हार्डवर्क करता है ताकि वो टॉपर बने क्लास का। आप भी इक्वली वही उससे सीखें, उससे। हमारे यहाँ तो एक सिंपल सी चीज़ है हमारी सोसाइटी में, seriously this is very disappointing thing कि जो, जो सक्सेसफुल हैं, जो पावरफुल लोग हैं, हम उनसे क्या करते हैं, जेलसी रखते हैं और हम उन्हें दू-, दूर बैठ के क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं। बट उसका क्या बिगड़ रहा है? कुछ नहीं बिगड़ेगा, वो अपनी धुन में है, आपकी बातों से उसे फ़र्क नहीं पड़ता, बट हाँ आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। आपको यहाँ क्या करना चाहिए, आपको उससे सीखने की कोशिश करना चाहिए कि भाई वो ऐसा क्या कर रहा है जो वो टॉपर है, ऐसा वो क्या कर रहा है जो वो सक्सेसफुल है, मैं क्या चीज़ें अडॉप्ट कर, कर सकता हूँ अकॉर्डिंग टू माई सर्कमस्टेंसेस। हो सकता है कि वो प्रिविलेज्ड एनफ हो या वो ब्लेस्ड एनफ हो, राइट, कि उसके पास ऐसी सिचुएशन हो, सपोर्ट सिस्टम हो, पैसे हो हर चीज़ की, कि वो डबल डबल कोचिंग लगाया हुआ है एंड ऑल, आपके पास नहीं हो। आपको ये देखना है कि आपकी सिचुएशन, आपकी सर्कमस्टेंसेस और जो आपके पास रिसोर्सेज हैं, आप उनको कैसे बेटर यूटिलाइज कर सकते हो to be there, to be in the topper list. Getting it? तो ये चीज़ बीइंग इंडिविजुअल आप लोग ये चीज़ कोशिश करो, ये जेलेसी एंड ऑल नहीं रखना है किसी से भी, अच्छी चीज़ें सीखने की कोशिश करो दूसरों से। Then types of liberty की बात की जाए तो बहुत सारे पॉलिटिकल थिंकर्स हैं जो liberty को कई तरीके से डिफ़ाइन करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट डोमेन में उन्हें डिफ़ाइन किया जाता है, जैसे कि natural liberty, so state of nature, state of nature में natural liberty लोगों के पास थी, ना कि सिविल liberty. ओके, अब natural liberty में जब कहा जाता है कि जो इंडिविजुअल्स हैं they are born free, okay, so nature ने हमें ये liberty दी है क्योंकि हम फ्री बॉर्न हुए हैं, हमारे ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई टैग नहीं है। ये हम सब इंडिविजुअल ने मिल करके आर्टिफिशियली ये सारे जो रिस्ट्रिक्शंस बनाए हैं। नेचर के थ्रू तो हम तो फ्री बॉर्न हुए हैं। ये डिफरेंट जो टैग हैं, ये जो स्टेटस है, ये तो सोसाइटी ने क्रिएट किए हैं। तो natural liberty, then civil liberty. Civil liberty में आपके जो एक सिविल सोसाइटी में जो सिचुएशन होती है, सिविल सोसाइटी में जो राइट्स इंजॉय किए जाते हैं वो सिविल liberty में आ जाते हैं। जैसे हो सकता है आपका right to property, right to freedom of speech and expression, right. तो ये सारी चीज़ें सिविल liberty में आ जाएंगे। पॉलिटिकल liberty में पॉलिटिकल डोमेन में बात जो liberty होती है उसे पॉलिटिकल liberty कहते हैं। जैसे कि हाँ भाई, पॉलिटिकल अफेयर में हमें पार्टिसिपेट करने की जो फ्रीडम है, राइट। पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन जैसे इलेक्शन हम में हम भी खड़े हो सकते हैं, वो हम अपना वोट दे सकते हैं एक सर्टेन एज जो हम अचीव कर लेते हैं, जो लॉ के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया है, और हम अपना वोट किसको दे रहे हैं ये हमारा सेल्फ डिसीज़न होगा, राइट, इस तरीके से। Then individual liberty. अब इंडिविजुअल liberty हमारे पर्सनल liberty से हम कहाँ सेटल होना चाहते हैं, हम क्या डिसीज़न बनाना चाहते हैं, हम क्या चॉइसेस बनाने चाहते हैं अपने खुद के लिए, खुद के डेवलपमेंट के लिए, राइट। इसके बाद से freedom of speech, freedom of conscience, residence, religion को चूज़ करना, ये सारे इंडिविजुअल liberty में आ जाएंगे। Then economic liberty. अब मुझे अपना इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ से रिलेटेड जो चॉइसेस बनाने की पूरी liberty है, फ्रीडम है कि मैं इकोनॉमिक चॉइसेस खुद बना सकते हूँ, बना सकते हैं कि मुझे किस तरीके का कैरियर परस्यू करना है, कौन सा प्रोफेशन चूज़ करना है, राइट। अब ये चॉइसेस हमने बनाना है, राइट। अब ये डिपेंड करता है कि हम गरीब ही रहना चाहते हैं या अमीर बने बन, आ, आ, उससे बाहर निकलना चाहते हैं। आप अपनी चॉइसेस बनाइए, उस पर काम करिए, हार्डवर्क करिए, आप उससे बाहर आइए। Then national liberty. National liberty मतलब किसी भी कंट्री से रिलेटेड हो गया, जैसे कि हमारी अपनी गवर्नमेंट होना, हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन होना। जैसे इंडिया को 1947 में इंडिपेंडेंस मिली, तो वहाँ से कह सकते हैं ना, इसके पहले तो इंडिया कॉलोनियल कंट्री था, नेशनल liberty नहीं थी इंडिया के पास में, हमारे बिहाफ में कोई और डिसीज़न लेता था, कोई और चॉइसेस बनाना था, बनाता था। ब्रिटेन चॉइसेस बनाती थी कि इंडिया वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करेगा कि नहीं करेगा, दो कि इंडिया चाहे या ना चाहे उनसे इस बारे में कोई कंसल्टेशन नहीं। तो नेशनल liberty मतलब किसी भी कंट्री की जो फ्रीडम एंड liberty के बारे में बात की जाती है कि हमारे जो हमारे कंट्री में किस तरीके का पॉलिटिकल सिस्टम होगा, किस तरीके के राइट्स हम अपने सिटीजन्स को देंगे, या हमारे यहाँ की जो सिटीजनशिप है उसके बारे में क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, राइट। इस कोई बाहरी जो गवर्नमेंट है या कोई इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो हमारे यहाँ आकर हमारे डिसीज़न को इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे। Getting it? Religious liberty, हर एक इंडिविजुअल को अपनी liberty है कि वो किस तरीके का रिलीजन फॉलो करे। हर सोसाइटी की अपनी फ्रीडम है कि वो किस तरीके की रिलीजियस प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करते हैं, फॉलो करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, किस तरीके की वर्शिप करते हैं, किस तरीके का फेथ रखते हैं, सारी फ्रीडम है। मोरल liberty, मोरल liberty थोड़ा सा एथिकल डोमेन में आ जाता है कि किस तरीके के मोरल वैल्यूज़ को हम फॉलो करते हैं, राइट। अब मोरल वैल्यूज़ के बहुत सारे कैटेगरीज हो सकते हैं, जैसे मोरल वैल्यूज़ में आपका ट्रस्ट आ जाता है, राइट रॉन्ग, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो ये इंडिविजुअल के चॉइसेस हैं, सोसाइटी के चॉइसेस हैं कि हमारे आ, समाज में या हमारे लाइफ में, इंडिविजुअल के लाइफ में हम किस तरीके के मोरल वैल्यू को परस्यू करते हैं। तो ये हो गया types of liberty. अब हम अगर कंक्लूज करें इस डिस्कशन को, तो आपका कंक्लूजन हमेशा आ, इंडिया के एग्जाम्पल्स ज़रूर देखना। जैसे article 21 of the Indian constitution क्या बात करता है, right to life and personal liberty. तो इंडिया में जो राइट टू liberty है फंडामेंटल राइट है, Indian Constitution के द्वारा दिया गया है। अब आपको पता है कि इसके बहुत सारे डायमेंशंस हैं। फिर ऊपर हमने जो भी चीज़ें डिस्कस की कि liberty को हमने दो तरीके से डिफाइन किया, negative liberty and positive liberty, तो ऊपर अभी तक हमने जो भी चीज़ें डिस्कस की है उसको यहाँ पर समराइज़ कर देना है कंक्लूज़न में। तो अब मैं फिर से कंक्लूज़न डिस्कस नहीं करूँगी कि मैंने हमने तो डिटेल में ऑलरेडी सारी चीज़ें डिस्कस कर ली है। कंक्लूज़न इंक्लूड करने का मेरा ये पर्पज़ है कि बस आप गेट टू यूज़ हो जाएं इसके, मतलब कि कैसे हमें कंक्लूज़न लिखना है, कैसे हमें टाइप्स लिखने हैं, कैसे हमें इंट्रोडक्शन लिखना है, इन सारी चीज़ों से आप अवेयर हो जाएं। गेटिंग it? तो कंक्लूज़न को डिटेल में डिस्कस करने की तो ज़रूरत है नहीं। तो ये आज का टॉपिक concept of liberty यहीं ख़त्म होता है। I hope so कि आपने इस लर्निंग को एंजॉय किया होगा और आपको concept of liberty, then negative and positive notion of the liberty, then features and characteristics of the liberty आपको पता चला होगा और बहुत सारे जो types of liberty की जो बात की जाती है उसके बारे में एक आइडिया लगा होगा। तो I hope so कि आज के लेसन, आज के डिस्कशन से आपने एकेडमिक वे में तो सीखा ही होगा, नॉन एकेडमिक में भी कुछ आपको इन्फॉर्मेशन, जैसे कि मैंने जो बात करी ना कि हमें जो सक्सेसफुल पीपल हैं, जो टॉपर्स होते हैं ना, हमें उनसे सीखने की ज़रूरत होती है, उनकी गुड चीज़ों को हमें अपने में इम्बाइब करने की ज़रूरत होती है, ना कि जेलसी रखने की ज़रूरत होती है। सो, ज़्यादातर स्टूडेंट लाइफ में अगर हम इस तरीके की मैच्योरिटी को धीरे धीरे अगर हमने अचीव करना शुरू कर दिया तो हमने अपनी लाइफ में जल्दी सक्सेस हो सकते हैं। सो, कमेंट करके मुझे बताना कि कैसा लगा आज का लेक्चर। वो आपकी फ़ीडबैक मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल होगी एंड अगर आपको डिस्कशन पसंद आया हो तो please subscribe my channel and like and share ज़रूर करना, एंड नोटिफिकेशन का जो बेल है ना वो प्रेस कर लेना, जिससे कि हर एक नया वीडियो आप तक पहुंच सके। तो please subscribe my channel. Thanks for watching, see you in the next video, bye bye, take care.